जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? स्वागत करता हूं आपके अपने भाई के यूट्यूब चैनल PREDICTION RAJA में। दोस्तों अभी हम बात करेंगे Otago Sparks versus Central Hinds के बीच में खेला जाएगा न्यूजीलैंड वुमेन्स ओडीडी का मुकाबला। इसको लेके हम डिटेल्स में देखेंगे, परखेंगे, फिर हम बात करेंगे अपनी Fantasy टीम को लेके। आपको मैं वीडियो के स्टार्टिंग में ही बोल दूं, अभी जो हम देखेंगे वो महज एक अपना डेमो टीम होगा। फाइनल टीम में जो भी बदलाव होगा उसका अपडेट आपको सिर्फ और सिर्फ मेरा टेलीग्राम चैनल पे देखने को मिल जाएगा। टेलीग्राम चैनल से जुड़ने के लिए आपको एक छोटा सा काम करना है, आपको चले जाना है इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में और सबसे टॉप कमेंट में आपको देखने को मिलेगा मेरा टेलीग्राम चैनल का लिंक, उसके ऊपर क्लिक करके आप लोगों को वहां पे ज्वाइन कर लेना है। बात करूं दोनों टीम के स्क्वाड को लेकर तो वहां पे आपको देखने को मिलेगा यहाँ पे सेंट्रल हिंड्स के जो स्क्वाड है एन डॉट, जेस वाटकिन, उसके अलावा जी एटिंगसन, के गैगिंग, Claudia Green, M Greg, Melissa Hanson, Jessica Ogden जो कि अनकैप्ड प्लेयर हैं, कैटे पेडरसन, एम डिस, हन्ना रॉबे और आपको दिख जाएंगे कैरी टॉमलिंसन। बात करूं सामने वाले टीम को लेकर तो यहाँ पे एफ डेविस आपको दिख जाएंगे, जी एडम्स, इमा ब्लैक, सी ब्लैकली, ध्यान रखिएगा ईडन कार्सन बैक कर रही हैं। फिर यहाँ पे आपको डेयरनेस दिख जाएंगे, कैटे अब्राहम, पॉली इंग्लिश बहुत तगड़ी प्लेयर हैं, बैक कर रही हैं, सोफी ग्रे, एमलो, इसके अलावा सोफी ओल्डरसो और यहाँ पे सैफरॉन विल्सन। अब अगर आप ध्यान से देखोगे लास्ट के एक दो मैच में सोफी ओल्डरसो कुछ नहीं की है, लेकिन सोफी ओल्डरसो को और ईडन कार्सन का जोड़ी बहुत ज़्यादा हिट रहता है हमेशा से, तो ये पेयर जब साथ में काम करेगी तो मुझे लगता है कि सामने वाली टीम को परेशानी खड़ा कर सकती है। अब दोस्तों आइए हम बात कर लेते हैं लास्ट टाइम ये दोनों टीम आमने सामने कब आई थी, तो वो आई थी 31 अक्टूबर 2021 को। 2021 में 14 नवंबर तेरह तेरह नवंबर वाला मैच जो है वो वनडेड हो गया था रेन की वजह से। तो 31 अक्टूबर को क्या हुआ था, ओटैगो की टीम लगभग में मैच को वन साइडेड विन कर लिया था, जहां पे आपको देखने को मिलेगा ओटैगो मैंने बोर्ड पे लगाए थे 265 रन, जहां सूजी बेट्स खेलती थी, लेकिन अभी आपको सूजी बेट्स नहीं दिखेंगी। कैटी इब्राहिम 22, इसके अलावा सी ब्लैकली 34, पॉली इंग्लिश के ऊपर ध्यान दीजिएगा 68 रन, हेले जॉनसन नहीं खेलेंगी, कैटी मार्टिन नहीं खेलेंगी, बेला जेम्स 11, एडन कार्सन 18, इमा ब्लैक 12, इसके अलावा सोफी ओल्डरसो 0 और एमलो यहाँ पे 2 की थी। गेंदबाजी की बात कर लेंगे तो क्लॉडिया ग्रीन 6 ओवर 33 रन 1 विकेट, इसके अलावा जेस वटकिन 10 ओवर 1 मेडन 33 रन 4 विकेट, हन्ना रॉबे 6 में 30 रन, स्तुति कुमारी अभी नहीं खेल रहे, मेलिसी हैंसन 8 ओवर 2 गेंद 29 रन 3 विकेट, जी एटिंगसन 5 ओवर 1 मेडन 30 रन 1 विकेट, एम ग्रेग पहले गेंदबाजी करती थी लेकिन दोस्तों आजकल ज़्यादा गेंदबाजी नहीं करती हैं, 5 ओवर 42 रन 1 विकेट। बल्लेबाजी की बात कर लूँ तो यहाँ पे जेस वटकिन 17 की थी, कैटे पेडरसन 39, के एनी टॉमलिंसन 14 रन, इसके अलावा अगर हम बात कर लेंगे हन्ना रॉबे 3 run, G Sims 36, M Greg 33, Kate Gagging 2, उसके अलावा यहाँ पे एटिंगसन 1, एम हैंसन 0, स्तुति कुमार 3 और क्लॉडिया ग्रीन 12 की थी। गेंदबाजी में यहाँ पे ध्यान दीजिएगा आपको देखने को मिलेंगे यहाँ पे इमा ब्लैक 10 ओवर 2 मैडन 23 रन 3 विकेट, एमलो 7 में 37, हेले जॉनसन खेलेंगे नहीं, कैटे ब्राहम 7 ओवर 33 रन 1 विकेट, एडन कार्सन 10 ओवर 1 मैडन 31 रन 3 विकेट, सोफी ओल्डरसो 4 ओवर 4 गेंद 27 रन 1 विकेट। ओल्डरसो लेकर दोस्तों आपको एक चीज़ ध्यान रखिएगा, ये अपना 3-4 ओवर जो है ना वो 40-50 में बीच में अमूमन डालती थी पहले, पता नहीं इस सीजन ये क्या करेंगी क्योंकि रिसेंटली इनको ज़्यादा गेंदबाजी मिल नहीं रहा है। बात करेंगे 30 अक्टूबर 2021 वाले 2021 वाले मैच में वहां पर देखिए क्या हुआ था, टैगो ने बोर्ड पे लगाते थे दो इक्यानवे रन। जहां पे सूजी बेट्स को लेकर चर्चा नहीं करेंगे, कैटी ब्राम की थी 96, बाकी बेला जेम्स 53, कैटी मार्टन को लेकर बात नहीं करेंगे। गेंदबाज में एक विकेट क्लोडिया ग्रीन को मिला था, एक विकेट हैंसन को मिला हुआ था। अब इधर से बात कर ले बल्लेबाजी में एम ग्रेग 26 की थी, बाकी किसी ने कुछ खास किया नहीं था। गेंदबाजी में एम लो को तीन विकेट मिला था, इमा ब्लैक पांच विकेट लेके उड़ गई थी। अब दोस्तों यहाँ पे अगर हम बात करेंगे पिच रिपोर्ट को लेकर तो आपको बैटिंग फ्रेंडली विकेट दिखेंगे। एवरेज स्कोर 182 का है, लाइट रन के चांसेस हैं। यहाँ पे टेम्परेचर 10 डिग्री के आसपास आपको देखने को मिल जाएगा। अगर हम बात करेंगे पेस वर्सेस स्पिन में तो ये पिच पेसर्स को ज़्यादा मदद करती है। Top players at this venue based on last two years ODI matches को लेकर बात कर लेंगे तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा सूजी बेट्स खेलेंगे नहीं, कैटी ब्राम एक मैच खेली अट्ठासी रन एंड और दो मैच उन्नासी का बैटिंग एवरेज, समझ सकते हो कितनी रन की होगी। ई कनिंघम दो मैच चौवालीस का बैटिंग एवरेज, बी जेम्स तीन मैच बत्तीस का बैटिंग एवरेज और यहाँ पे जेस वटकिन दो मैच चौबीस दशमलव पाँच का बैटिंग एवरेज। गेंदबाजी में बात कर लेंगे तो हन्ना रॉबर्ट दो मैच दो विकेट पर मैच ली है, एम हैंसन दो मैच दो विकेट पर मैच ली है, एडन कार्सन दो मैच पर मैच एक दशमलव पाँच विकेट ली है, एम ग्रेग दो मैच में पर मैच एक दशमलव पाँच विकेट ली है, इमा ब्लैक दो मैच पर मैच में आप ऑलमोस्ट मान के चलो मतलब दो मैच में एक विकेट ली है टोटल, इसलिए हाफ विकेट दिया हुआ है यहाँ पे। एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर को लेकर बात कर लेंगे यहाँ पे तो 280, 242 दिख जाएगा और एवरेज टोटल स्कोर यहाँ पे 182 दिख जाएगा लास्ट के पांच ओडीआई मैच में। टीम बॉलिंग फर्स्ट, जो टीम टॉस जीता है लास्ट के पांच में से पांचों मैच में उसने गेंदबाजी प्रीफर किया हुआ है। अगर हम बात करेंगे दोनों टीम के लास्ट पांच मैच को लेकर तो सेंट्रल हिंड्स लास्ट के पांच में से तीन जीते हैं, दो हारे हैं। ओटैगो की टीम को लेकर बात कर लेंगे, लास्ट के पांच में से दो जीते हैं, दो एक जीते हैं, दो हारे हैं और दो इनका नो रिजल्ट रहा है। अब दोस्तों यहाँ पे आइए हम बात कर लेते हैं दोनों टीम ओटैगो स्पार्क्स और सेंट्रल हिंड्स इस सीजन जो खेले हैं वहाँ पे कैसा प्रदर्शन रहा है। तो हम बात करेंगे ओटैगो स्पार्क्स का लास्ट मैच में तो नॉर्दर्न ब्रेव ने उनको फैंटी लगा दी थी, मतलब समझो कि बोर्ड पे इतनी रन खड़ा कर दिए थे, अगर मैच होता तो ओटैगो को हारना ही था। गेंदबाजी में इमा ब्लैक नौ ओवर डाली थी, इकतालीस रन विकेट ले गई थी। जी एडम्स आठ ओवर छियालीस रन जीरो विकेट। बहुत सारे भाई हमको पूछ रहे थे कि राजा भाई ये जी एडम्स इंग्लैंड वाली है क्या, तो जी नहीं दोस्तों, ये जी एडम्स वो नहीं है जो आप हम समझते हैं, ठीक है। उसके अलावा यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा कटे ब्राम आठ ओवर उनचालीस रन जीरो विकेट, सोफी ओल्डर्सो चार ओवर पैंतीस रन जीरो विकेट। इसके अलावा यहाँ पे सेफ्रॉन विल्सन पाँच ओवर इकतालीस रन एक विकेट, सी डियरनेस पाँच ओवर तीन गेंद अंठावन रन एक विकेट, सी ब्लैकली छः ओवर चालीस रन दो विकेट। बात करूँ यहाँ पे बल्लेबाजी में तो पैंतालीस ओवर के बाद मैच ही नहीं हुआ था ओटैगो स्पार्क्स का। इसके अलावा एक मैच हुआ था नॉर्दर्न ब्रेव के साथ, वहाँ पे देखिए क्या हुआ था, ओटैगो स्पार्क्स पहले बल्लेबाजी करते हुए बोर्ड पे लगाई थी 238 रन, लेकिन इनके दो बड़े प्लेयर यहाँ पे मिसेज आउट थी। पहला तो आपको यहाँ पे दिखेंगे एडन कार्सन, दूसरा आपको दिखेंगे पॉली इंग्लिश। यहाँ पे कटे ब्राहम 100 की थी, Bella James 14, C Blakely 22, F Davis 12, Saffron Wilson 8, Emma Black 0, G Adams 14, Sophie Gray 8 run, Sophie Olderso 7 और यहाँ पे सी डेयरनेस 2 की थी। गेंदबाजी में बस एक विकेट मिला हुआ था जी एडम्स को, उन्होंने एलबीडब्ल्यू किया हुआ था।
बात कर लेंगे सामने वाले टीम को लेकर, तो यहाँ पे सेंट्रल हिंड्स अपना एक मुकाबला खेली है, वो खेली है किसके साथ, अकलैंड हर्ट्स के साथ। वहाँ पे अकलैंड हर्ट्स को इन्होंने फ्रंटी लगा दी थी। 20 ओवर का मैच हुआ था, रेन की वजह से अकलैंड हर्ट्स ने बोर्ड ने बोर्ड पे लगाए थे 86 रन। बात करें गेंदबाजी में, यहाँ पे हन्ना रोबे तीन ओवर डाली थी, सत्रह रन जीरो विकेट। सी ग्रीन चार ओवर उन्नीस रन एक विकेट। रोजी वेयर मेयर दो ओवर उन्नीस run zero wicket. International experience गेंदबाज है, आपको जरूर बैक करना चाहिए। जेस वटकिन चार ओवर तेरह रन तीन विकेट। एम रीस दो ओवर बारह रन एक विकेट। एम हैंसन तीन ओवर तेरह रन दो विकेट। जी एटिंगसन दो ओवर दो गेंद एक विकेट। बल्लेबाजी में बात कर लूँ तो यहाँ पे एंडॉट थर्टी टू की थी, कैटे पेडरसन पाँच, इसके अलावा जेस वटकिन आठ, Carey Anne Tomlinson zero, M Greg पाँच, हन्ना रोबे यहाँ पे तीस रन की थी। विकेट के पीछे बात करेंगे, हमारे पास दो ऑप्शन बेहतरीन है, एंडॉट पॉली इंग्लिश, दोनों आपके टीम में होना चाहिए। मिनी जीएल जीएल में आप लोग कैप्टन वीसी भी देके जा सकते हो। बात करूं बैटिंग में सूजी बेट्स नहीं खेलेंगी, एम ग्रेग, सी ब्लेकली, इसके अलावा यहाँ पे आप लोग ट्राई कर लीजिए एप्लियन डेविज को। अब अगर आप रिस्क अफोर्ड कर सकते हो, थोड़ा सा आप बड़ा कॉल ले सकते हो, तो आप एम ग्रेग के जगह पे बी जेम्स को भी ट्राई कर लीजिएगा। ये भी एक आध नॉक अच्छी खासी खेली है पिछले सीजन। ऑलराउंडर में बात कर लेंगे, हैली जेंसन नहीं खेलेंगी, कैटी ब्राहम, जेस वटकिन, हन्ना रोवे और जी एडम्स को चाहो तो आप लोग ट्राई करके जा सकते हो। बाकी बात करेंगे बॉलिंग में, तो हमने यहाँ पे इमा ब्लैक को ट्राई किया हुआ है, उसके अलावा मैंने अपनी टीम में एडन कार्सन को लिया हुआ है। और अब जो हमारे लास्ट पिक बनेंगे, मैं जाऊंगा टॉस के अनुकूल। अगर ओटैगो की टीम पहले गेंदबाजी करते हैं मैं सोफी वोल्टर्स को लूंगा, अगर सेंट्रल हिंड्स पहले गेंदबाजी करेंगी तो मैं आर मेयर को लेकर जाऊंगा। इसके अलावा आप लोग एम लो को चाहो तो ट्राई कर सकते हो, या फिर दोस्तों आप लोग यहाँ पे सी ग्रीन एम हेंसन में से किसी एक को ले सकते हो। मैंने फिलहाल के लिए अपनी टीम में आर मेयर को जगह दिया हुआ है। बात करूँ फाइनल टीम प्रीव्यू को लेके, एंडॉर्ड, पॉली इंग्लिश, एफ डेविस, उसके अलावा एम ग्रेग, सी ब्लैकली, ऑलराउंडर में Anna Rowe, Katie Braham, Jess Watkin, bowling में R Mayer, Emma Black, Eden Carson. बात करूं कैप्टन वीसी को लेके, मैं आपको पांच नाम बताता हूं, इसमें से आप किसी भी दो को कैप्टन वीसी देके चले जाइएगा। तीन एक ये चार, ये चार हो गई। इसके अलावा आप एन डॉट और पी इंग्लिश में से किसी एक को ट्राई कर लेना, वीसी और कैप्टन, स्पेशली पॉली इंग्लिश को। ये पांच में से आपको, या फिर आपको मन करे कि नहीं मुझे बॉलर ही या फिर ऑलराउंडर ही लेना है, तो यहाँ से आप इन पांच को ले सकते हो। यहाँ पे कैप्टन वीसी को लेकर अगर मैं पर्सनली अपना बात करूँ तो मैंने अपनी टीम का कैप्टन वीसी, मैंने अपना फिलहाल के लिए कैप्टनसी जो है वो कैटे ब्राहम को दिया हुआ है, बीसी मैंने जेस वाटकिन को दिया हुआ है। अब मेरे फाइनल टीम में आप कैप्टन बीसी अपोजिट भी देख सकते हो। तो जो भी बदलाव होंगे फाइनल टीम में अपडेट मैं आप लोग को टेलीग्राम चैनल पे कर दूंगा। उम्मीद करता हूं ये छोटा सा वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अगर दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। एंजॉय कीजिए, अच्छा खासा विन कीजिए।